नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अतुल श्रीवास्तव और स्वागत है आपका Nexus GS की इस डिजिटल दुनिया में। चलिए, जैसे ऊपर स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है UP special for R O and A R O part two है ये, और उत्तर प्रदेश विशेष से संबंधित बहुत सूक्ष्म स्तर पे आपको पढ़ाया जाएगा और उम्मीद है कि मैक्सिमम क्वेश्चन आपका यूपी स्पेशल से यहीं से मिल जाएंगे। चार से पाँच लेक्चर्स होंगे आपके और बहुत लिमिटेड एरिया को कवर किया जाएगा, जैसे कि मैं पहले से बार बार बताते चला रहा हूँ। राजनीतिक प्रशासन के बारे में बात हुई थी लास्ट टाइम पे उत्तर प्रदेश के, उसके बाद प्रतीक चिन्हों के बारे में बात हुई थी। आज थोड़ी बहुत और बात कर लेते हैं आपका कहाँ कहाँ से और क्या क्या प्रश्न उठते हैं। जैसे आपका चौधरी चरण सिंह और विश्वनाथ प्रताप सिंह, ये आपका उत्तर प्रदेश के ऐसे मुख्यमंत्री रहे हैं जिन्हें, जिन्होंने भारत के प्रधानमंत्री होने का भी गौरव प्राप्त किया है। और नेक्स्ट पॉइंट अगर बात की जाए तो विधानसभा इस समय सदस्यों की कुल संख्या जो है वो 404 है, जिसमें 403 निर्वाचित होते हैं और एक आपका मनोनीत होता है। विधान परिषद में सदस्यों की संख्या जो है वो आपका 100 है, अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है। लोकसभा सदस्यों की संख्या अगर पूछा जाए तो 80 है उत्तर प्रदेश में। राज्यसभा की सीटों की संख्या जो है वो आपका 31 है। सर्वाधिक जो विधानसभा सीट वाला जिला है उत्तर प्रदेश का वो आपका इलाहाबाद है, 11 सीटें हैं। और इलाहाबाद से एक प्रश्न और आपका उठ जाता है कि सबसे ज़्यादा सर्वाधिक जो जनसंख्या है वो भी आपका इलाहाबाद में ही है। उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री की अगर बात की जाए तो सुचेता कृपलानी जी उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री हैं। इसके अलावा भौतिक संरचना के बारे में अगर बात करते हैं उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश का जो क्षेत्रफल है करीब दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर के आसपास है। तो भारत के क्षेत्रफल का लगभग से seven point three three percent आपका उत्तर प्रदेश में है। क्षेत्रफल की दृष्टि से बात की जाए तो देश का चौथा सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और उसके बाद आपका चौथे नंबर पे आता है आपका उत्तर प्रदेश। तो सर्वाधिक क्षेत्रफल वाले उत्तर प्रदेश में अगर चार जिलों के बारे में बात की तो लखीमपुर खीरी हो गया, सोनभद्र हो गया, हरदोई हो गया और सीतापुर हो गया। तो क्षेत्रफल के मामले में तो अभी तक लगातार ये पूछा जाता रहा है कि लखीमपुर खीरी या फिर आपका सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है, तो जितना डीप में नहीं जाते हैं इस क्वेश्चन में। तो सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जो जिला है वो आपका लखीमपुर खीरी है, लखीमपुर खीरी है। इसके अलावा सबसे कम क्षेत्रफल वाले अगर जिले की बात की जाए तो हापुड़ हो गया, गाजियाबाद हो गया, भदोही हो गया और शामली हो गया। तो शामली के बारे में एक पॉइंट आपका और इंपॉर्टेंट है, लास्ट लेक्चर में भी मैंने बोला था, दिल्ली एनसीआर में शामिल हो गया है आपका शामली जनपद, तो एनसीआर में शामिल हुआ है रिसेंट में और आठवें नंबर का जिला बन गया है उत्तर प्रदेश का जो एनसीआर में शामिल हुआ है। इसके पहले मेरठ, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, हापुड़, बागपत व मुजफ्फरनगर था। रिसेंट में आपका शामली शामिल हुआ है, तो शामली इसलिए महत्वपूर्ण हो गया है। आगे बात करते हैं तो जैसे उत्तर प्रदेश की सीमा से सबसे ज़्यादा जो है मध्य प्रदेश के करीब 11 ज़िले लगे हुए हैं, स्पर्श करते हैं, और ये ज़िले हैं आगरा, इटावा, जालौन, झांसी, ललितपुर, महोबा, बांदा, चित्रकूट, इलाहाबाद, मिर्ज़ापुर और सोनभद्र। इनको याद करने की आवश्यकता इतनी नहीं है, बस ये आपको ज़रूर पता होना चाहिए उत्तर प्रदेश की जो सीमा है सबसे ज़्यादा किस प्रदेश से लगी हुई है, तो मध्य प्रदेश से लगी हुई है, करीब 11 ज़िले इनको स्पर्श करते हैं। उत्तर प्रदेश भारत के प्राचीनतम आपका गोंडवाना लैंड का एक भूभाग है। अगर उत्तर प्रदेश की जलवायु के बारे में बात करें तो उत्तर प्रदेश की जो जलवायु है वो आपका उष्णकटिबंधीय और मानसूनी है। गोरखपुर में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है, सबसे कम जो वर्षा होती है मथुरा में होती है। और प्रदेश में जो सर्वाधिक वर्षा होती है वो आपका पूर्वी मैदान के तराई क्षेत्र में होती है। जो जिलेवार अगर पूछा जाए तो गोरखपुर इसका उत्तर होगा, और ऐसे पूछा जाए तो पूर्वी मैदान के तराई क्षेत्रों में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है। कुछ बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश की मृदा और मृदा अपरदन के बारे में, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक मात्रा में जो मिट्टी पाई जाती है वो आपका जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, और जलीय अपरदन में से उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक जो प्रभावित क्षेत्र है वो आपका हिमालय का तराई प्रदेश है। इसके अलावा कृषि और पशुपालन के बारे में अगर बात करें उत्तर प्रदेश में तो, तो स्वतंत्रता से लेकर 1994-95 तक राज्य अर्थव्यवस्था में प्राथमिक क्षेत्र जो आपका कृषि और पशुपालन है इसका योगदान बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहा है। उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे से प्राथमिक क्षेत्र का जो योगदान रहा है वो आपका द्वितीय स्थान पर आ गया, जबकि जो पहला स्थान है वो आपका तृतीय क्षेत्र मतलब सर्विस सेक्टर, सर्विस सेक्टर आ गया था। तो उत्तर प्रदेश में कुल जो कार्यशील जनसंख्या है उसके करीब 59.3 परसेंट लोग आपका कृषि और संबद्ध क्षेत्र में नियोजित हैं। अगर बात की जाए आपका कृषि निर्यात क्षेत्र के बारे में तो उत्तर प्रदेश में तीन कृषि निर्यात क्षेत्र हैं और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको इसको नोट डाउन भी करना चाहिए कि उत्तर प्रदेश के तीन कृषि निर्यात क्षेत्र हैं, उसमें लखनऊ हो गया, सहारनपुर हो गया और आपका आगरा हो गया। तो अगर उत्तर प्रदेश के कृषि जलवायु प्रदेशों के बारे में बात की जाए तो उत्तर प्रदेश को नौ कृषि जलवायु प्रदेशों में बांटा गया है और गोरखपुर ऐसा जिला है तो यहाँ पे सर्वाधिक गेहूँ उत्पादक जिला है, मतलब गोरखपुर उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक गेहूँ उत्पादक जिला है। सर्वाधिक जो उत्पादकता होती है वो आपका गंगा घाघरा दोआब की है। और गन्ना के अगर बारे में बात की जाए तो गन्ना की गन्ना जो है उत्तर प्रदेश राज्य की सर्वाधिक एक महत्वपूर्ण नकदी फसल है। अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि सर्वाधिक महत्वपूर्ण नकदी फसल कौन सी है। अफीम के बारे में अगर बात की जाए उत्तर प्रदेश के परिप्रेक्ष्य में तो अफीम का जो सबसे बड़ा उत्पादक जिला है वो आपका है बाराबंकी, ठीक है। इसके अतिरिक्त गाजीपुर में भी अफीम की खेती होती है। और अगर बात की जाए अफीम की फैक्ट्री के बारे में तो उत्तर प्रदेश की एकमात्र अफीम की जो फैक्ट्री है वो आपका गाजीपुर में स्थित है।
अगर आंवला की दृष्टिकोण से बात की जाए तो आंवला उत्पादन में प्रतापगढ़ जो जिला है वो सबसे ज़्यादा अग्रणी नंबर पे, वन नंबर वन पे आता है और सबसे नंबर वन पे आता है। इसके अलावा बात की जाए आपका आगे तो महोबा में आपका पान की खेती होती है और महोबा में 1981 में एक पान अनुसंधान और प्रशिक्षण केंद्र भी स्थापित किया गया था। तो प्रदेश में आपका कुल 20 कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्र भी हैं, करीब 20 जो हैं पारिस्थितिकी क्षेत्र भी हैं। तो यहाँ से देखिए जो जो प्रश्न बताए गए हैं वो वो इम्पोर्टेंट हैं आपके लिए, क्योंकि उन्हीं प्रश्नों पे मैं बात करूँगा, उन्हीं टॉपिक्स पे मैं बात करूँगा जो एग्जाम पर्पस से बन सकते हैं। और ये सिर्फ और सिर्फ आरओ के लिए होगा, उत्तर प्रदेश विशेष के लिए होगा, आरओ स्पेशल के लिए होगा। जब पीसीएस का पेपर आएगा तो उसके हिसाब से पेपर फिर ये आपका जो सिलेबस के अकॉर्डिंग ही आपका ये डाटा बनाया जाता है, क्योंकि पीसीएस में आपका कम पूछ ज़्यादा पूछा जाएगा और आपका यूपी स्पेशल ये जो आपका आरओ है वहाँ पे आपका कम डाटा पूछा जाएगा। तो ज़्यादा पढ़ के हम अपना टाइम वेस्ट क्यों करें, जब हमें पता है कि हाँ इस दायरे से, इस क्षेत्र से क्वेश्चन आपका उठेगा और इन टॉपिक से उठ सकता है, तो हम उसी पे फोकस करें और उसी का बहुत अच्छे से रिवीजन करें, क्योंकि माइनस मार्किंग लग चुकी है, संभवतः सभी को पता होगा इस बारे में। और माइनस मार्किंग लगने के बाद अब आपको बहुत आ, ऐसा अध्ययन करना पड़ता है जो रिवीजन भी हो आपका, और रिवीजन पूरी किताबों का तो आप कर नहीं सकते, उन किताबों से आपको जो महत्वपूर्ण टॉपिक्स होंगे वहाँ पे आप उनका रिवीजन करेंगे। चलिए अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही, और मुलाकात होती है आपसे बहुत जल्द फिर से। Thank you so much for listening.